हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल animatechz में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि हम blender के अंदर बेसिक 2D animation कैसे करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं blender ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में पहले तो मैं आपको सारी की सारी 2D animation की बेसिक्स बताऊंगा और आपको एक बॉल का animation करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से एक बॉल आएगी, ज़मीन में टिप्पा खाएगी, फिर उछलेगी, फिर हमारे सीन से चले जाएगी। तो सबसे पहले आप लोग 2D animation वाला टैब खोल लीजिए। तो हमारा 2D animation का इंटरफेस यहाँ पर आ चुका है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और आपको जो ये बॉक्स टाइप का दिख रहा है ये हमारा असल में कैमरा व्यू है। और यहाँ पे आपको एक पेंसिल मिल जाएगी कुछ भी ड्रॉ करने के लिए। तो दोस्तों हमें यहाँ पे ड्रॉ करने के लिए ग्राफिक टैबलेट्स की ज़रूरत होती है, लेकिन मैं जो आपको आज तरीका बताने वाला हूँ उसमें आपको ग्राफिक टैबलेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम लोग एक सिंपल बॉल का animation करेंगे। तो ये ड्रॉ वाले ड्रॉ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके आप यहाँ पर कुछ भी ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, लाइंस या जैसी आप ड्रॉ करना चाहें। और देखिए जैसी मैं यहाँ पर लाइंस ड्रॉ करता हूँ तो मेरा फर्स्ट फ्रेम में मुझे यहाँ पर लॉक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मेरा फर्स्ट फ्रेम यहाँ पर ऑटोमेटिकली लॉक हो जाता है। अब आप लोग किसी भी आगे वाले फ्रेम में आ जाइए और उसके बाद आगे वाले फ्रेम में आके कुछ और ड्रॉ कर लीजिए, तो आपका पुराना वाला हट जाएगा और आगे वाला आ जाएगा और ये भी लॉक हो जाएगा। फिर से आप आगे वाले फ्रेम में आइए और यहाँ पर कुछ और ड्रॉ कर लीजिए, तो आपका पुराना वाला हट गया और ये यहाँ पर ड्रॉ हो गया और लॉक हो गया। तो हमारे यहाँ पर एक छोटा सा animation हो गया है, जिसे मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। देखिए तो पहले ये हुआ, फिर ये हुआ। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पे एक बेसिक सा animation हो जाता है। और साथ ही में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पेंसिल की लाइन बहुत पतली है, तो इसको अगर आप मोटा करना चाहते हैं तो यहाँ पे रेडियस का ऑप्शन भी हमें मिल जाता है। हम लोग इसको बढ़ा देंगे तो हमारी पेंसिल थोड़ा सा ऐसा मोटा लिखने लग जाएगी। और साथ ही में अगर आपको लग रहा है थोड़ा सा हल्का हल्का कलर आ रहा है, थोड़ा डार्क कलर नहीं आ रहा है, तो डार्क कलर के लिए आप लोग यहाँ पर अपनी पेंसिल की स्ट्रेंथ को बढ़ा के फुल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल एकदम बोल्ड काला कलर आपको दिखने लग जाएगा। चलिए अब मैं आपको यहाँ पर बॉल का animation करना सिखा देता हूँ। तो पहले मैं कंट्रोल जेड प्रेस करके इन सारे के सारे की फ्रेम्स को डिलीट कर लेता हूँ। देखिए तो हमारे सारे के सारे की फ्रेम्स डिलीट हो चुके हैं। तो दोस्तों बॉल का animation करने के लिए तो सबसे पहले हमें एक सर्कल की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर एक सर्कल क्रिएट करने के लिए आप लोगों को पहले यहाँ से ऐसे नीचे आना होगा और यहाँ पे आपको एक सर्कल का ऑप्शन मिल जाएगा। साथ ही में आपको स्क्वायर और लाइन कर्व सबके आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो अभी हम बॉल का animation करने वाले हैं तो उसके लिए हमें सर्कल की ज़रूरत होगी। तो मैंने यहाँ पे सर्कल सेलेक्ट किया। इसके बाद सर्कल की आप स्ट्रेंथ बढ़ा लीजिए और रेडियस भी थोड़ा सा बढ़ा लीजिए अपने हिसाब से। अब इसके बाद हमें यहाँ पर सबसे पहले एक बॉल ड्रॉ करनी है। तो सबसे पहले हमारी बॉल यहाँ से आएगी सीन में। देखिए मैंने यहाँ पर एक बॉल ड्रॉ कर ली। दोस्तों बॉल ड्रॉ करने के बाद भी आप लोग यहाँ पे आपको एक पीला रंग का डॉट और यहाँ पे एक पीला रंग का डॉट मिलता है, ताकि आप लोग इसका साइज़ जो है वो एडजस्ट कर सकें अगर आपने गलत साइज़ फिल कर दिया है तो। तो अभी तो हमारा साइज़ बिल्कुल ठीक है बॉल का। इसको करने के बाद हमें सबसे पहले एंटर प्रेस करना होगा ताकि हमारा जो ये सर्कल है ये हमारे पेज पर ड्रॉ हो जाए। तो मैं एंटर प्रेस करूँगा तो हमारा सर्कल पेज पर ड्रॉ हो चुका है। अब हम इसे एडिट नहीं कर सकते हैं। अब इसके बाद हमें फ्रेम में आगे आना होगा, तो मैं यहाँ पे दो फ्रेम आगे आ जाता हूँ।
चलिए मैं तीन फ्रेम आगे हूँ तो आगे आ गया हूँ तो अब मैं तीन फ्रेम का ही गैप रखूँगा अपने animation में। आप लोग अपने हिसाब से कितने भी फ्रेम का गैप रख सकते हैं जितना आप लोग चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम एक और सर्कल ड्रॉ कर लेंगे, क्योंकि हमारी बॉल सबसे पहले यहाँ पर होगी, फिर यहाँ से यहाँ की तरफ गिरेगी। तो उसका साइज़ में थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ, इतना ठीक रहेगा। इसके बाद मैं वापस से एंटर प्रेस कर लूँगा तो हमारा ये वाला सर्कल अप्लाई हो गया और पिछला वाला भी वहाँ पर है फर्स्ट फ्रेम पे। तो अब हम फिर से आगे वाले फ्रेम पर आएंगे, एक फ्रेम पीछे आ जाता हूँ और यहाँ पर हम एक और बॉल ड्रॉ कर लेंगे। तो दोस्तों इस बार हमारी जो बॉल है वो ज़मीन पर टप्पा खा रही है, तो इस बार से थोड़ा सा दबी दबी सी पिचकी पिचकी सी हमारी बॉल हो जाएगी। तो इसका साइज़ आप लोग एडजस्ट करके थोड़ा सा पिचका हुआ कर लीजिए और फिर से आप एंटर प्रेस कर लीजिए। इसके बाद आप फिर से फ्रेम में ऐसी तीन फ्रेम आप आगे आइए और अपनी बॉल को उछलता हुआ बना दीजिए। तो अब यहाँ पर हमारी बॉल ऐसे उछल गई है, आ, ये साइज़ बिल्कुल ठीक है। तो मैं एंटर प्रेस कर लेता हूँ और वापस से मैं तीन फ्रेम आगे आ जाता हूँ और तीन फ्रेम आगे आके फिर से हमारी बॉल अब याली पोजीशन पे आ जाएगी। तो फिर से आप इसको एंटर कर दीजिए और फिर से तीन फ्रेम आगे आ जाइए और अब बॉल वापस से नीचे की तरफ गिरेगी। तो यहाँ पर एक और बॉल ड्रॉ कीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए, फिर से तीन फ्रेम आगे आइए। सिमिलरली हमें ऐसा करते जाना है। हमारा 2D animation 3D animation से थोड़ा सा टफ भी होता है और आप कह सकते हैं कि आसान भी होता है, क्योंकि इसमें हमें सिंपली ड्रॉ करना होता है और 3D में हमें बनाना होता है। तो इसके साइज़ थोड़ा सा पिचका सा कर लेते हैं क्योंकि इसने फिर से ज़मीन को स्ट्राइक किया है और एंटर प्रेस कर लेते हैं। फिर से तीन फ्रेम आगे आ जाते हैं और यहाँ पर इसको फिर से उछलता हुआ बना देते हैं और फिर से एंटर प्रेस कर लेते हैं। फिर से तीन फ्रेम आगे और अब ये हमारे सीन से बाहर चली जाएगी और फिर आप एंटर प्रेस कर लीजिए। तो दोस्तों हमारा जो animation है वो हो चुका है कंप्लीट। अब मैं आपको इसको प्ले करके दिखाता हूँ, आप लोग देखिएगा कितना प्रोफेशनल animation हुआ है। तो इसे हम प्ले करते हैं। देखिए बॉल आई, टप्पा खाई, फिर उछली, फिर टप्पा खाई, फिर हमारे सीन से बाहर चली गई। तो दोस्तों देखने में तो बिल्कुल बढ़िया लग रहा है, आप लोग देख ही सकते हैं। तो यही था हमारा आज की वीडियो का बेसिक्स। साथ ही में दोस्तों मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा कि 2D animation में आ, थोड़ी सी मुश्किल भी होती है और 2D animation थोड़ा सा आसान भी होता है। ऐसा ही सेम 3D animation में भी होता है। तो आप लोगों का जिस भी फील्ड में इंटरेस्ट हो आप वैसा animation कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।